मध्य प्रदेश में जब से Mohan Yadav के मुख्यमंत्री बनने की घोषणा हुई है, तब से हर कोई हैरान है। यहाँ तक कि बड़े बड़े चुनावी विश्लेषक भी इस फैसले के बाद चौंक गए हैं, क्योंकि उन्होंने भी इस बात का अंदाज़ा नहीं लगाया था कि मध्य प्रदेश में Mohan Yadav को मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है। जी हाँ, हर कोई इस फैसले से हैरान है। नरेंद्र Modi, अमित शाह और जेपी नड्डा के इस फैसले के बाद हर कोई ये सोच रहा है, आखिर ये कैसे हो गया, क्या इसके पीछे रणनीति रही होगी। कई चुनावी विश्लेषक, कई राजनीतिक विश्लेषक इस बात का अंदाज़ा नहीं लगा पाए थे। हालाँकि इस फैसले के बाद लोगों के अलग-अलग मत आ रहे हैं कि क्यों आखिर Mohan Yadav को मुख्यमंत्री पद के लिए चुना गया। कई चुनावी विश्लेषकों का कहना है कि यूपी और बिहार को देखते हुए भी Mohan Yadav के नाम का अनाउंसमेंट किया गया है, क्योंकि Mohan Yadav ओबीसी वर्ग से आते हैं और वहीं यादव कास्ट जो कि यूपी और बिहार में काफ़ी ज़्यादा उसकी संख्या है, तो कहीं ना कहीं बीजेपी एक संदेश देना चाहती थी। और कहा जा रहा है कि अ, 2024 की चुनाव की तैयारी भी इसके साथ ही हो गई, क्योंकि 2024 में Mohan Yadav को अखिलेश यादव और तेजस्वी यादव के सामने प्रोजेक्ट किया जाएगा। कई चुनावी विश्लेषकों, कई अ, रणनीतिकारों, कई जो राजनीतिक विश्लेषक हैं, उनका कहना है ये पूरी की पूरी प्रक्रिया 2024 के चुनावों को देखकर की जा रही है। नरेंद्र Modi की इस राजनीति का पता अब तक कोई नहीं लगा पाया है। जी हाँ, अंत समय में बिल्कुल लास्ट टाइम पर उनका पता लगता है कि वो क्या अनाउंसमेंट करने वाले हैं। कई सूत्रों की बातें धरी की धरी रहेंगी। यहाँ तक कि नरेंद्र सिंह तोमर, कैलाश विजयवर्गीय जैसे बड़े-बड़े नेताओं को भी अ, साइड में कर दिया गया। हालाँकि ऐसा कहा जा रहा है कि जो नरेंद्र सिंह तोमर हैं उन्हें विधानसभा का स्पीकर बनाया गया है और दो डिप्टी सीएम बनाए गए हैं। लेकिन सबसे बड़ा चौंकाने वाला फैसला है कि Mohan Yadav के नाम का अनाउंसमेंट जब से हुआ है तब से हर कोई चौंक गया है। Mohan Yadav Ujjain के दक्षिण विधानसभा से अ, चुनकर आए थे। उनके बारे में ऐसा कहा जा रहा है कि वो काफ़ी लंबे समय से बीजेपी से जुड़े हुए हैं और आरएसएस से भी अ, काफ़ी जुड़े रहे हैं। तो उनके बारे में ऐसा कहा जा रहा है कि काफ़ी सक्रिय कार्यकर्ता थे अ, बीजेपी और आरएसएस के, और 2013 में पहली बार भारतीय जनता पार्टी के लिए विधायक चुनकर आए थे। तो जिस तरीके से ये अनाउंसमेंट हुआ है, हर कोई चौंक गया है। जी हाँ, Mohan Yadav का नाम कोई भी अंदाज़ा नहीं लगा पाया था। अब तक किसी ने इस बात का अंदाज़ा नहीं लगा पाया था कि आखिरकार मुख्यमंत्री पद के लिए किसका नाम अनाउंसमेंट किया जाएगा। यहाँ तक कि खुद Shivraj Singh Chauhan को भी इस बात का अंदाज़ा नहीं होगा कि उनके अलावा किसी और नाम का अनाउंसमेंट भी किया जा सकता है। हालाँकि इस बात के संकेत पहले ही मिलने लगे थे कि किसी और नाम का जो है अनाउंसमेंट किया जाएगा। मध्य प्रदेश के चुनावों में जब एक लिस्ट जारी की गई जिसमें नरेंद्र सिंह तोमर और कैलाश विजयवर्गीय, प्रहलाद पटेल जैसे बड़े-बड़े नेताओं को जब चुनाव लड़ने के लिए उतारा गया तो लोगों का कहना था कि इस बार जो है मुख्यमंत्री का चेहरा बदला जा सकता है। उसी के बाद ये अटकलें लगाई जा रही थीं कि Shivraj Singh Chauhan अगर चुनाव जीतते भी हैं, मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी अगर चुनाव जीतते भी हैं तो मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan नहीं बनेंगे।
और कई सारी बातें ऐसी की जा रही थीं। तो लोगों का कहना है कि इस बार जो फैसला हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा चौंकाने वाला है। मध्य प्रदेश में जिस तरीके से जो राजनीति हो रही है वो काफ़ी ज़्यादा देश के जो 2024 के चुनाव हैं उनको भी प्रभावित करेगी। आपको बता दें कि जब से राहुल गांधी, कांग्रेस और जो इंडिया गठबंधन है उसने ओबीसी की पॉलिटिक्स शुरू की है। कई राजनीतिक विश्लेषक ये भी कह रहे हैं कि जब से विपक्ष ने ओबीसी पॉलिटिक्स की बात ठानी है, इसी की वजह से कहीं ना कहीं जो है ये फैसला लिया गया है। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि Mohan Yadav का नाम आगे लाकर बीजेपी आम कार्यकर्ताओं को भी ये संदेश देना चाहती थी कि अगर आप अच्छे से काम करेंगे, अनुशासन के साथ काम करेंगे तो आपको भी बड़े मौके दिए जाएंगे। जी हाँ, कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी, जेपी नड्डा और अमित शाह की ये सोच है कि उनकी पार्टी में, उनके कार्यकर्ताओं में ये मैसेज जाए कि आगे जाकर कहीं ना कहीं उन्हें भी एक मौका मिल सकता है। तो इसी तरीके से कहीं ना कहीं जो ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं, प्रहलाद पटेल हैं, नरेंद्र सिंह तोमर हैं, कैलाश विजयवर्गीय जैसे बड़े-बड़े नेताओं के नाम चल रहे थे कि ये मुख्यमंत्री पद की रेस में इनके नाम चल रहे थे, लेकिन आ, उनका नाम नहीं आया। बाद में जो नाम आया वो आया Mohan Yadav का। तो दोस्तों, आप लोगों को क्या लग रहा है, Mohan Yadav के नाम के अनाउंसमेंट के बाद क्या भारतीय राजनीति में ये बीजेपी का मास्टर स्ट्रोक है? जिस तरीके से नरेंद्र मोदी, जो कि कहा जाता है कि हमेशा एक चुनावी मूड में रहती है, भारतीय जनता पार्टी हमेशा चुनावी मूड में रहती है, हमेशा कुछ ना कुछ ऐसा करती रहती है जिससे लोग चौंक जाते हैं, तो ये फैसला भी कुछ ऐसा ही था जो सबको चौंकाने वाला था। प्रहलाद पटेल, नरेंद्र सिंह तोमर, कैलाश विजयवर्गीय, ज्योतिरादित्य सिंधिया, यहाँ तक कि ज्योतिरादित्य सिंधिया का भी नाम जो मुख्यमंत्री की रेस में चल रहा था, सारे के सारे बाहर होते हैं और एक नाम सामने आता है Mohan Yadav का। तो ये इस तरीके की पॉलिटिक्स जो है बीजेपी हमेशा से करती रही है और लोगों को चौंकाने वाली जो पॉलिटिक्स हमेशा से करती रही है। और ये कहा जाता है कि बीजेपी हमेशा चुनावी मूड में रहती है। तो जिस तरीके से मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी को जीत हासिल हुई है, लोग कह रहे हैं कि 2024 भारतीय जनता पार्टी के लिए एक फ़ायदा साबित होगा, क्योंकि इसे एक सेमीफाइनल के रूप में देखा जा रहा था। और कई जगहों पर मैंने लोगों से बातचीत जब की थी मध्य प्रदेश में, जब मैं लोगों से बातचीत कर रहा था, तब लोगों का ये कहना था, उन लोगों का, मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ जो कांग्रेस को सपोर्ट कर रहे हैं, उन लोगों में से भी ज़्यादातर लोगों का ये कहना था कि हम सपोर्ट कांग्रेस को करेंगे, लेकिन जब 2024 के चुनाव होंगे, प्रधानमंत्री वाले चुनाव होंगे, तब हम उसके लिए नरेंद्र मोदी को ही वोट देंगे। तो कहीं ना कहीं आने वाले समय में ये देखा जा सकता है कि 2024 में मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, जहां पर अभी भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव जीता है, वहां पर लोकसभा की कितनी सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। वो उसकी कोशिश रहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ से सीटें जीते। और वहीं उत्तर प्रदेश और बिहार में भी इसे साधने की कोशिश की गई। जो जातिगत राजनीति है, तो यादव मुख्यमंत्री बनाकर यूपी, बिहार, हरियाणा जैसे जहाँ पर यादव जाति काफ़ी अच्छी संख्या में है, तो उन्हें भी साधने की कहीं ना कहीं कोशिश की गई है। तो 2024 में इसका कितना फ़ायदा होगा ये तो समय ही बताएगा, लेकिन जो चुनावी पंडित हैं, जो राजनीतिक विश्लेषक हैं, उनका कहना है कहीं ना कहीं बीजेपी और नरेंद्र मोदी 2024 के लिए ही ये सब कर रहे हैं।